हेलो फ्रेंड्स यह देखिए मैं एक और प्लांट को अभी शिफ्ट कर रही हूं यह एक फ्लावर का है मुझे इसका प्रॉपर नाम पता नहीं है अगर आप लोगों को इस पत्ते को पैचान का कुछ नाम पता चल रहा है मैं सरफ इसको अभी सरफ मात्र कहने के वज़े से ल तो यह देखे चोटे चोटे पत्थर है मत्की के टुकड़े हैं जो भी आपको मिलता है आप उसको नीचे छेदों में लगा सकते हैं और यह देखिए मैं इसका में पूरा निकाल दिया है इसमें लाल मिट्टी नहीं है तो इसको हम लोग थोड़ा सा ज्यादा सोचना नही यह देखिए क्योंकि इसमें बहुत अच्छी जड़ा है तो इसको हम लोग पहले शिफ्ट कर लेंगे अच्छा इसमें दो पेड़ आ चुके हैं यह देखिए यह दो पेड़ शिफ्ट हो रहे हैं एक साथ यह दो पेड़ है यह देखिए इसमें लग अलग शिफ्ट कर दूँगी यह दो पॉंधे देखिए जड़ों में मुझे दो एक साथ मिल चुके हैं यह देखिए इसकी थोड़ी से टहनी भी तूट गई है यह देखिए और इस पॉंधे को मैं सोचने हो लगा देती हूँ याला मैं इसमें लगा देती हूँ और यह जो मैंने पॉट तयार करा है इसको हम लोग पहले भर देते हैं अच्छी खाद बाद मिला कर यह देखिए बहुत अच्छी मिट्टी तयार हो रही है आप इसी मिट्टी के साथ इसको शिफ्ट कर सकते हैं जो भी आप प्रिपेर कर रहे हैं अपनी मिट्टी को उसमे ही ये बीच में लगा देना है और इसको shift कर देना है देखिए ये बहुत अच्छी जड़ इसमें already निकल गए और जबी भी आप इसको shift करना चाहते हैं मैं दो मिनट इसको पहले अपने हाथ से एक बार जड़ को समेट कर फिर मैं आपको इसको दिखा देती हूँ ठीक है friends ऐस आपन पहले shift कर देती हूँ मैं आपको भी दिखा देती हूँ ठीक है यह देखिए यह थोड़ा मैंने इसको इसको उपर से मिट्टी डाल कर इसको सही कर दिया है यह देखिए I think यह में भी आपके किस तरह से मुझे इसको पता नहीं है यह किस तरह से होगा बट यह देखिए मैंने इसको shift कर दिया है अब आप देखिए इस plant को थोड़ा सा दबा देना है चाओ में रखना है 7-8 दिन हो जाए आप चाओ में इस पौ लोगों को मुझे इसका नाम प्रॉपर पता नहीं बट फ्लावरों से इसकी नाम को आप पता सकते हो और इसको देखिए एक 60 रूपीस का मैंने लिया था एक में मैं इसको दो पौंधे मिल गए तो फ्रेंड्स आप कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है देखिए आपके साथ यह